नमस्कार, RS Annapurna Kitchen में आपका स्वागत है। आज हम Kadi-Patta rice बनाएंगे। यह बनाना बहुत आसान है और खाने में बहुत टेस्टी होता है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। हमने यहाँ एक कप करी पत्ता लिया है, इसे मिक्सी जार में डाल दिया है। अब हम इसी में डालेंगे दस बारह काली मिर्च के दाने, दो हरी मिर्च को काट के डाल दिया है और दो चम्मच हमने ताज़ा नारियल ग्रेट करके डाला है। और इसे हम बिना पानी के ही दरदरा सा पीस लेंगे। देखिए इस तरह हमने इसे पीस लिया है। इधर हमने कढ़ाई गर्म कर लिया है, इसमें डालेंगे दो बड़ा चम्मच तेल। तेल गर्म होने पर डालेंगे एक चम्मच राई, आधा चम्मच जीरा और आधा कप हमने इसमें मूंगफली के दाने डाले हैं। इसे हम दो मिनट भून लेते हैं और इसी में डालेंगे हम दो चम्मच चना दाल और एक चम्मच उड़द दाल डालेंगे। इसे हमें गोल्डन ब्राउन होने तक पकाना है। साथ में ही हम डाल देते हैं आधा छोटा चम्मच हींग और एक चम्मच तिल। हमने सफ़ेद तिल डाला है। इन सबको हमें अच्छी तरह पका लेना है, गोल्डन ब्राउन कर लेना है। फिर डालेंगे उसमें हम सात आठ कलियां लहसुन की बारीक काट के डालेंगे और एक इंच अदरक का बारीक करके हम डाल देते हैं। दो लाल मिर्च डालेंगे। इन सबको हमें अच्छी तरह पकाना है। जब ये बिल्कुल अच्छी तरह पक जाए, गोल्डन ब्राउन हो जाए, तब हम इसमें डालेंगे एक मीडियम साइज़ का बारीक कटा हुआ प्याज। इसे भी हमें हल्का गुलाबी होने तक पका लेना है। फिर डालेंगे उसमें आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर और जो मसाला हमने पीस के रखा था उसे डाल देते हैं। इसे हम दो तीन मिनट तक मीडियम फ्लेम पे ही पकाएंगे ताकि करी पत्ता का जो कच्चापन है वो चला जाए। इसे हमें दो तीन मिनट तक पकाना है। इसी में डाल देते हैं हम स्वाद अनुसार नमक। इसे भी मिक्स कर लेंगे। जब ये सब अच्छी तरह पक जाए तब हम इसमें डालेंगे चावल। हमने एक कप भर के चावल लिया है। वे पका हुआ चावल हम इसमें डाल देते हैं और अच्छी तरह मिक्स कर देते हैं। ये चावल खाने में बहुत टेस्टी होता है और बनाने में भी कोई मुश्किल नहीं है, बहुत आसान तरीके से बन जाता है। धनिया पत्ती डाल देते हैं, इसे हम मिक्स करेंगे। दो मिनट इसे हम इसी तरह चलाते हुए पका लेते हैं। ये हमारा Kadi-Patta rice बनकर तैयार है। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि नई वीडियो आप तक पहुंच सके। धन्यवाद।